Friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो दोस्तों यूपीपीएससी ने आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, ठीक है। तो आज 16 मार्च है, 16 मार्च 2022। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से जो नोटिफिकेशन आज जारी हुआ है, ठीक है, इसमें जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। और बाकी आपको ये जो pdf है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहाँ से आप इसके बारे में पूरी मतलब एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। और इसमें जितनी भी जो भी डिटेल चाहिए होगी वो उसमें आपको पूरी मिल जाएगी। और जो लोग पहली बार फॉर्म फिल कर रहे हैं वो फॉर्म फिल करने से पहले एक दो बार इसे पढ़ के ज़रूर जाइएगा, ठीक है। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे फटाफट देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन फॉर्म फिल करने की डेट आज से स्टार्ट हो गई है 16 मार्च से। और यहाँ पे देखिए जो फ़ी है, शुल्क, परीक्षा शुल्क है, ये जमा करने की लास्ट डेट बताई गई है 12 अप्रैल, ठीक है। और फॉर्म सबमिट करने की 16 अप्रैल है, यानी आपको एक महीने का पूरा टाइम मिल रहा है। तो जितना जल्दी हो सके आप लोग फॉर्म फिल कर दीजिएगा, ठीक है। तो अब आगे देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ ये पोस्ट के बारे में दिया गया है, रिक्तियों के बारे में। इस पॉइंट में देखिए यहाँ पे 250 रिक्तियां हैं, ठीक है। ये जो अधीनस्थ सेवा परीक्षा हेतु रिक्तियों की जो संख्या 250 रखी गई है, लेकिन ये जो है ये घटती बढ़ती रहती हैं, ठीक है। तो मोस्टली यही देखा गया है कि बढ़ी हैं, इनकी जो संख्या है पोस्ट की वो बढ़ी है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए ये आवेदन शुल्क दिया गया है। आवेदन शुल्क आपको फॉर्म जब फिल करने जाएंगे तभी भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जैसे ओबीसी है और जो है ईडब्ल्यूएस वाले हैं और अनरिजर्व्ड वाले जो हैं जनरल वाले, उन सब के लिए जो आवेदन शुल्क है वो एक सौ पच्चीस रुपये है। एस सी एस टी के लिए पैंसठ रुपये है। दिव्यांग श्रेणी के लिए परीक्षा शुल्क नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन का जो पेमेंट होगा ऑनलाइन प्रक्रिया का वो पच्चीस रुपये पड़ेगा। भूतपूर्व सैनिक के लिए पैंसठ रुपये है, ठीक है। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी जो है इनके लिए अपनी मूल श्रेणी के अनुसार इनका होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए जो शैक्षिक अर्हता है उससे मेल देख लें हम लोग, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो क्या होगा। तो देखिए ये जो लोक सेवा आयोग की जो पोस्ट होती है इसमें मेनली जो आपका सबसे इम्पोर्टेंट मांगा जाता है स्नातक की उपाधि अनिवार्य होती है, ठीक है। यानी जो लोग ग्रेजुएशन किए हैं वही ही ये सारे फॉर्म फिल कर सकते हैं। और मेन इंपॉर्टेंट है कि उनके पास ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी से उनके पास होनी चाहिए, ठीक है। और अगर ग्रेजुएशन की डिग्री है तो वो जो इसमें जितने भी पोस्ट हैं उन सब के लिए जो है वो एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ विशिष्ट अर्हताएं वाली जो पोस्ट हैं वो भी यहाँ पे दिए गए हैं। तो यहाँ पे ये जो जो है यहाँ पे पोस्ट जो दी गई हैं, ठीक है, पद जो दिए गए हैं उनके लिए कुछ विशिष्ट अर्हताएं हैं वो लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं अगर उनके पास ये एलिजिबिलिटी है। जैसे कि उप निबंधक हैं या सहायक अभियोजन अधिकारी हैं, ठीक है, इनके लिए विधि स्नातक ग्रेजुएशन जो है वो विधि स्नातक होना चाहिए, ठीक है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, सह जिला जो विद्यालय निरीक्षक होते हैं इनके लिए स्नातकोत्तर यानी पोस्ट ग्रेजुएट की होनी चाहिए, ठीक है।
एलिजिबिलिटी, इनके पास जिला लेखा परीक्षा अधिकारी जो है, इनके पास वाणिज्य स्नातक, तो इसलिए यहाँ पे ये वाली जो जितने भी पद हैं इनके लिए कुछ विशिष्ट अर्हताएं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए, एक मिनट, हाँ यहाँ पे ये देखिए, ये वाला जो पोर्शन है कैंडिडेट सेगमेंट वाला, इसमें जब आप लोग फॉर्म फिल करने जा रहे होंगे तो ये आपको काफ़ी हेल्प हेल्प करेगा कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिल करना है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें आपको उसमें जो है उसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया। और यहाँ पे देखिए ये सेंटर रखे गए हैं कि ये जो यूपी पीएससी का जो एग्ज़ाम होगा वो कहाँ कहाँ होगा, तो ये सारे जो है सेंटर है, ठीक है, किन किन नगरों में होगा। हाँ, ये वाला जो पोर्शन है ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, जो लोग पहली बार एग्ज़ाम देने जाएंगे या फॉर्म पहली बार फिल कर रहे होंगे, ठीक है, तो उन लोग के लिए ये पूरा क्राइटेरिया दिया गया है कि किस तरीके से एग्जाम्स होते हैं, एग्जाम पूरा पैटर्न दिया गया है। और जैसे यहाँ पे पहली परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा कैसी होगी, मुख्य परीक्षा और उसके बाद मौखिक परीक्षा, तो इसका पूरा यहाँ पे स्टेप दिया गया है। अलग-अलग सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, कितने अंक के होते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिटेल में दी गई है, ठीक है। तो ये pdf आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड हो जाएगी, वहाँ से आप लोग इसको जो है अच्छे से एक बार पूरा रीड कर लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.